हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, मैं Om Dwivedi स्वागत करता हूं आपका StudyIQ IAS Hindi के इस प्लेटफॉर्म पे और आज मैं आपके साथ time management पर चर्चा करने वाला हूं। देखिए, UPSC एस्पिरेंट की अगर हम बात करते हैं तो जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि टाइम किस तरह से मैनेज किया जाए, क्योंकि UPSC तो भाई पहले ही शुरुआत में अपना पूरा कैलेंडर जारी कर देता है और आपको शुरुआत में ही बता देता है। जैसे कि एग्जाम्पल अगर हम 2025 की बात करते हैं तो 2025 में मई के महीने में प्रीलिम्स होगा और उसके बाद अगस्त के महीने में, मतलब अगस्त एंड में आपका क्या होगा, मेंस होगा। तो उन्होंने पहले ही बता दिया है कि कब प्री होगा, कब मेंस होगा, कब इंटरव्यू होगा। ये पूरे कार्यकाल जो पूरा टाइम पीरियड है वो आप लोगों को पता है। अब उसी हिसाब से आपको अपनी जर्नी प्लान करनी है। अब उसी हिसाब से अगर आपको जर्नी प्लान करनी है तो उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है वो ये है कि हम सारा सिलेबस कंप्लीट कर लें। सारा सिलेबस कंप्लीट करने के अलावा हम आ, पूरा प्री है जो उसकी एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस कर लें और उसके अलावा जो आंसर राइटिंग है उसकी भी प्रैक्टिस कर लें, है ना। ऐसा ही तो होता है कि अगर मैं आपसे कहूँ कि अगर मैं आपसे कहूँ जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है तो UPSC है ना, UPSC की जर्नी में, UPSC जर्नी की अगर हम बात करते हैं तो इसमें एक तो आपको लगता है कि हमें सारी पढ़ाई करनी है, है ना, पढ़ाई करनी है, ठीक है साहब, पढ़ाई करिए। दूसरी चीज़ यहाँ पर आपको एमसीक्यूज की प्रैक्टिस, एमसीक्यूज क्यों क्यों करनी है एमसीक्यूज की प्रैक्टिस, क्योंकि ये ज़रूरी है आपके प्रीलिम्स के लिए, ठीक है, ये ज़रूरी है आपके प्रीलिम्स के लिए। तीसरी चीज़ आपको यहाँ पर करनी होती है answer writing, answer writing, answer writing की प्रैक्टिस, ताकि आपका आसानी से मेंस निकल पाए। और चौथी चीज़ है जो, वो है आपकी कम्युनिकेशन स्किल। कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन सुधारना होता है ताकि आप लोग अपना इंटरव्यू निकाल पाए। अब बात यह है कि UPSC ने अपना कैलेंडर जारी किया और अपने कैलेंडर में उन्होंने साफ-साफ पहले ही बता दिया कि भाई हम मई 2025 में, मई 2025 में आपसे प्री लेंगे और अगस्त 2025 में आपसे मेंस लेंगे। तो अगर वो ये बात पहले से ही बता रहे हैं तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि इस ड्यूरेशन तक आपको ये चारों चीज़ें कर लेनी है पहले ही। अब सवाल उठता है कि अभी हम कहाँ हैं? हम ऑलरेडी अभी अगस्त में आ चुके हैं, है ना। अभी हम अपना इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट कर चुके हैं, मतलब 15 अगस्त हमारा हो चुका है, तो आधा अगस्त भी जा चुका है। अब समय बहुत ज़्यादा बचा नहीं है। अब क्योंकि बहुत ज़्यादा समय बचा नहीं है तो अब एक इकलौती चीज़ है जो हमें यहाँ पर पास करवा सकती है, वो है time management, यानी कि आपकी सही रणनीति, सही स्ट्रेटजी। अगर आपने सही रणनीति के हिसाब से पढ़ाई की तो तो काम बन सकता है, अदरवाइज फिर आपको अपना टारगेट ईयर बदलना पड़ेगा, है ना। अभी तो आपके पास इतना समय है कि आप अपना टारगेट 2025 को रख सकते हैं, लेकिन आने वाले समय में फिर क्या होगा कि आपको अपना टारगेट ईयर बदल के 2026 करना हो जाएगा। तो यहाँ पर किस तरीके से इस चीज़ को मैनेज करें कि हमारा पूरा पूरी पढ़ाई हो जाए, है ना, पूरी पढ़ाई हो जाए, जिससे कि आसानी से हम अपनी पढ़ाई कर लें, यानी कि फाउंडेशन तैयार कर लें, है ना, अपना फाउंडेशन तैयार कर लें। क्योंकि जब हम फाउंडेशन शब्द बोलते हैं, फाउंडेशन शब्द का मतलब यहाँ पर हो जाता है कि हम यहाँ पर प्री मेंस की एक कंबाइंड पढ़ाई कर लें, एक कंबाइंड पढ़ाई कर लें। और देखिए जो कम्युनिकेशन वाली बात है, ये अलग से कभी ऐसा नहीं होगा कि जब प्री निकल जाएगा या मेंस निकल जाएगा तब उसके बाद कम्युनिकेशन पर काम करेंगे। इस पूरी तैयारी की मज़ेदार बात यही है कि इसकी पूरी ये जो चारों स्टेप्स हैं, ये चारों चीज़ें साथ-साथ लेकर के चलनी होती है। और एक ऐसा व्यक्ति जो इन चीज़ों को साथ में लेकर के चल सकता है वही एक सही मैनेजर है। और क्योंकि वो एक सही मैनेजर है तो यानी कि उसके अंदर ये एक क्षमता है कि वो जिले को भी आसानी से मैनेज कर सकता है। तो क्योंकि आपको जो बनना है उसमें जो मेजर क्वालिटी है, मेन क्वालिटी है, वो क्या है? मेन क्वालिटी ही वहां पर ये है कि आप बहुत सारी चीज़ों को एक साथ कैसे मैनेज करते हैं। तो आपकी ट्रेनिंग है जो वो आज से ही शुरू हो चुकी है। अगर आपने सोच लिया है कि मुझे UPSC की में पास होना है तो आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब बात ये होती है कि फाउंडेशन में हम कैसे कैसे करेंगे, क्या क्या करेंगे, और <clears throat> प्री में हम क्या करेंगे और आंसर राइटिंग में हम कैसे करेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो फाउंडेशन वाली बात है ये कैसी है, ये साथ साथ चलता है, कंबाइंड है, ठीक है। अब समझिए कि साथ साथ अगर हम चला रहे हैं तो कैसे इसको लेकर के आगे जाएं। तो प्री के लिए जो एमसीक्यूज होंगे वो कहां से आ रहे हैं, है ना, इसके लिए पहले आपको पीवाईक्यू देखना है। मेंस में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं उसके लिए भी आपको पीवाईक्यू देखना है। पीवाईक्यू का मतलब पिछले गत वर्षों के प्रश्न पत्र, ठीक है, गत वर्षों के प्रश्न देखिए और फिर एक आइडिया लगाइए कि UPSC का लेवल क्या है, है ना, UPSC का लेवल क्या है और वो हमसे एग्जैक्टली जानना क्या चाहता है। तो यहां पर इस ये देखने से पहले एक और चीज है जो आपको देखनी होती है, वो है पाठ्यक्रम, यानी कि आपका सिलेबस।
अब सिलेबस को सबसे पहले आप खोलिए और इसको पढ़िए, और इसको पढ़ने के बाद एक आइडिया लगाइए कि ये क्या चाह रहा है पाठ्यक्रम के हिसाब से। तो आप पाएंगे कि पाठ्यक्रम में प्री को लेकर के कुछ खास दिया नहीं है, इसलिए ही मैंने कहा कि यहां पर आपको प्री में सिर्फ पीवाईक्यू ही है जो आपको बताएगा कि कहां तक जाना है। लेकिन हाँ, मेंस को लेकर के अगर आप जाएंगे, मेंस, मेंस के में देखेंगे तो वहां पर इन्होंने काफी डिटेल में सिलेबस को बताया है। तो वहां के पीवाईक्यू से आपको ये आइडिया लग जाएगा कि जितना ये बता रहे हैं क्या उतना सफिशिएंट है जितना सिलेबस में सीधे-सीधे पॉइंट दिए हैं, क्या उसी से पूछ लेते हैं या और गहराई में जाके पूछते हैं। ठीक है, तो ये एक आइडिया लगेगा। दूसरी चीज जो प्री है, प्री के एमसीक्यू, क्योंकि ये देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पड़ाव है। ये एक ऐसा पड़ाव है कि अगर आपने बहुत पढ़ाई की, पूरा साल पढ़ाई कर ली, लेकिन अगर ये पास नहीं किया तो यानी कि पूरी पढ़ाई बेकार, क्योंकि गेट तो यही है ना, एंट्री गेट। तो एंट्री गेट के लिए आपको पीवाईक्यू से एक आइडिया लगेगा कि भाई जो मेंस के टॉपिक है क्या पी, क्या प्री में वहां से भी पूछ रहा है, तो आपको लगेगा, आपको पता चलेगा कि जी हाँ बिल्कुल। तो यानी कि मेरी ये बात तो प्रूफ हो गई कि मैंने कहा कि इंटीग्रेटेड वे में तैयारी होती है, मिला करके पढ़ाई करनी होती है, तो ये बात तो प्रूफ हो गई कि हमें मिल के ही, मिला के ही करना होगा। अब यहाँ पर प्रैक्टिस किसकी करनी है, एमसीक्यूज की, और यहाँ पर करनी है आपको आंसर राइटिंग की। ठीक है, जो क्वेश्चंस है, आंसर राइटिंग है, उसकी प्रैक्टिस करनी है डेली बेसिस पर, डेली। वैसे ही एमसीक्यूज भी आपको करने हैं डेली। अब मिलेंगे कहां से, कहां से मिलेंगे और किस तरीके से इसको किया जाए, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से, इस पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए एक इंपॉर्टेंट खबर है कि भाई प्रतिज्ञा 2.0 बैच, क्योंकि अभी रक्षाबंधन का समय चल रहा है, है ना, ये समय भी ऐसा है कि इस वक्त 15 अगस्त अभी अभी कंप्लीट हुआ है और अब रक्षाबंधन आ गया है, और इस वक्त खास ऑफर इस वक्त है कि 20 अगस्त तक ये ऑफर हमारे यहाँ मौजूद है। अगर आप मेरा कोड OMLIVE कोड इस्तेमाल करते हैं, OMLIVE कोड का इस्तेमाल करेंगे तो आपको 23,999 में इस बैच में, जो कि 19 तारीख से शुरू हो रहा है, है ना, रक्षाबंधन है तो 19 तारीख से शुरू हो रहा है, तो 19 तारीख को आ, आप इस बैच में ज्वाइन हो जाएंगे। ठीक है, फीस आपकी 23,999 है और ये प्रतिज्ञा 2.0 है। प्रतिज्ञा बैच का मतलब क्या होता है? प्रतिज्ञा बैच का मतलब कि ये जो फीस आपको देनी है अभी, ये भी वापस हो जाएगी। क्या आपको यहाँ पर एक प्रतिज्ञा करनी है और ये प्रतिज्ञा ऐसी है कि आप भाई प्री निकाल लेना, और ये तो वैसे भी आप चाहते ही हैं, कोई ऐसी चीज़ तो है नहीं है कि आप नहीं चाहते ऐसा करना, है ना। तो अगर आप यहाँ पर प्री निकालते हैं तो उस केस में ये पूरी फीस आपकी वापस कर दी जाएगी, पूरी फीस रिफंड हो जाएगी, पूरी फीस वापस हो जाएगी।
दूसरी चीज क्या है कि एक साल का एक्स्ट्रा कोर्स एक्सेस भी आपको यहाँ पर दिया जाएगा, ठीक है, एक साल का एक्स्ट्रा। तो ये प्रतिज्ञा के दो स्पेशल फीचर हैं। खैर मैं इसकी पूरी बात आपको डिटेल में बता देता हूं अभी, ताकि किसी भी तरह का कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो देखिए, अगर मैंने आपको बताया कि भाई हम आपसे यहाँ पर क्या है कि ये फाउंडेशन चरण है। फाउंडेशन चरण में क्योंकि ये P two I बैच है, P two I बैच है और प्रतिज्ञा बैच भी है, तो सारी फैसिलिटीज आपको मिलनी चाहिए। तो क्योंकि P two I बैच है तो देखिए चारों चरण है, कौन से, फाउंडेशन और प्री को फोकस करेंगे सक्सेस इन प्री के तहत, और मेंस को फोकस करेंगे, मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम भी यहाँ पर इंक्लूड है, और इसके बाद साक्षात्कार का चरण। तो मतलब वो चारों चीज़ें जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताई कि इस एग्जाम के लिए ज़रूरी है, वो चारों इसमें इंक्लूडेड है। तो यहाँ देखिए फाउंडेशन में आपको एक एक चीज़ बताई जाएगी, हर एक चीज़ यहाँ पर आपको कंबाइंड तरीके से प्री और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से कंप्लीट कराई जाएगी। कब कब कराई जाएगी, कैसे कराई जाएगी, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। तो फाउंडेशन में आपको पूरा, आ, पूरी पढ़ाई कंप्लीट कराएंगे और अगस्त 2024 से अगस्त 2025 तक के लिए इसका टाइम पीरियड रखा हुआ है। कैसे करेंगे अभी आपको दो मिनट में पता चल जाएगा, ठीक है। प्रीलिम्स के लिए क्या करेंगे, सक्सेस इन प्री के तहत फरवरी से मई के बीच में, क्योंकि मई में ही एग्जाम है, तो फरवरी से मई में हम सक्सेस इन प्री के तहत सिर्फ आपको ये जो हमने पढ़ाया होगा इसका रिवीजन प्लस दूसरा एमसीक्यूज की प्रैक्टिस, ये दो ही चीजें यहाँ पर कराएंगे। यानी कि जो टेस्ट सीरीज है जो अलग से आपको मिलती है वो भी इसमें शामिल कर दी गई है, ताकि टेस्ट सीरीज के लिए आपको अलग से परेशान ना होना पड़े और एमसीक्यूज आपको एक जगह पर मिल जाए, ठीक है। मुख्य परीक्षा के लिए जब आप प्री पास करेंगे तो क्योंकि ये प्रतिज्ञा बैच भी है साथ में, तो इस स्टेज पर सबसे पहले क्या होगा, आपकी फीस वापसी होगी, फीस वापसी, ठीक है, आपकी फीस वापसी होगी। और क्योंकि ये प्रतिज्ञा बैच है, फीस वापस हो गई है, अब आपको क्या करना है, यहाँ आना है, प्री आप पास कर चुके हैं, अब आपको मुख्य परीक्षा के लिए यहाँ बुला लिया जाएगा और आवासीय कार्यक्रम के तहत आपको सारी सुविधाएं यहाँ पर दी जाएगी। आपका रहना, खाना, pen, copy, internet, A to Z सारी फैसिलिटीज़ हैं जो वो यहाँ पर दी जाएंगी। प्लस साथ में यहाँ पर आपको दिए जाएंगे एक मेंटोर, ठीक है, मेंटोर, मेंटोर दिए जाएंगे। ये मेंटोर, अ, जो है वो सिर्फ और सिर्फ आपकी मुख्य परीक्षा पर यानी कि आंसर राइटिंग पर फोकस करेंगे। एक मेंटोर और भी हैं, उनके बारे में भी मैं बताऊंगा। यहाँ पर जो मेंटोर है इनका काम होगा सिर्फ आपके आंसर राइटिंग पर इंप्रूव करवाना, ठीक है, क्योंकि अब तो सिर्फ मेंस में आंसर राइटिंग ही बचा है, ठीक है। उसके बाद फिर आपका साक्षात्कार का चरण, जिसमें आपको डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म जो आप भरते हैं उस पर बेस्ड 300 से 400 क्वेश्चन पर्सनलाइज्ड वे में बना के दिए जाएंगे, प्लस मॉक इंटरव्यूज, है ना, मॉक इंटरव्यूज देने का आपको मौका मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें इसमें शामिल हैं।
अब देखिए जो मैं आपको बता रहा था कि मेंटोर, तो शुरुआत से ही जैसे ही आप बैच ज्वाइन करेंगे एक मेंटोर आपको दे दिए जाएंगे और वो मेंटोर, मेंटोर्स के भी अलग से सेशन होते रहते हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं परिचय, दिशा, अभिव्यक्ति, आरंभ, मंथन, इसमें ये अलग से सेशन ले लेकर के पर्सनली आपको बताएंगे कि सिलेबस का क्या मतलब है, सिलेबस में इस लाइन का क्या मतलब है। उसके अलावा आपसे यहाँ पर पी वाई क्यूज़ के बारे में भी चर्चा होगी। कम्युनिकेशन स्किल से शुरू, शुरुआत से जो काम करना है वो यही, यहीं से स्टार्ट होगा, ठीक है। अभिव्यक्ति ये जो है ये कम्युनिकेशन स्किल्स के लिए ही है। उसके बाद आरंभ और मंथन, ताकि आपकी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस है जो इस चीज़ पर भी फोकस किया जा सके, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर भी अलग से कराई जाती हैं मेंटोर्स के द्वारा। और इसके अलावा कोई भी पढ़ाई के दौरान आपको जो डाउट पूछना है वो आप आ, कभी भी मेंटोर्स से फ़ोन के माध्यम से, मैसेज के माध्यम से, मेल के माध्यम से आप आसानी से पूछ सकते हैं। मतलब ये लगातार हमेशा कनेक्ट रहेंगे आप एक मेंटोर के साथ। इसके अलावा वही बात जो मैं बता रहा था कि time management जो सबसे इंपॉर्टेंट है, तो ये यहाँ पर हमने क्या है पहले ही स्ट्रेटजी बना करके आपको बता दी है कि कि कब से कब तक आपको क्या करना है। अगर आप इस बैच में ज्वाइन करते हैं तो 19 तारीख से, क्योंकि ये बैच शुरू हो रहा है, ठीक है, तो ओरिएंटेशन होगा 19 तारीख को, पूरी चीज़ बताई जाएगी कि इस बैच में आप अगले एक से डेढ़ साल जब तक साथ में रहेंगे तो तब तक किस तरीके से चीज़ें चलेंगी। और फिर उसके बाद 20 तारीख से आपका पेपर डिस्कशन कर दिया जाएगा, जीएस के पेपर, सॉरी सिलेबस डिस्कशन, ठीक है, सिलेबस डिस्कशन कर दिया जाएगा, और ताकि आपको ये पता चले कि भाई पाठ्यक्रम है क्या। और फिर उसके बाद यहाँ से भूगोल से ये क्लास है जो वो स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। आप यहाँ देख पा रहे हैं ये सारा आपको ए टू जेड बना बना के दे दिया है कि कब से कब तक कौन सी क्लास चलेंगी, है ना, आपको कब से कब तक कंप्लीट करना है, कौन सी क्लास चलेगी, कौन सा टीचर आपको कंप्लीट कराएंगे, ठीक है। ये बुक्स हैं, बुक्स के लिए भी बच्चे परेशान होते हैं, तो बुक्स के लिए परेशान नहीं होना है। ये सारी 18 किताबें हैं जो वो इसमें दी गई हैं और अभी इसमें और इंक्लूड और कुछ ऐड कर दी गई हैं। टोटल मिलाकर के 26 आइटम इसमें ऐड कर दिए गए हैं, जिसमें 18 किताबें हैं। इसके अलावा जो मैप होता है, एटलस वगैरह, वो भी इसमें, डायरी भी इसमें, मतलब मार्कर, हाईलाइटर, हर एक चीज़ इसमें इंक्लूड कर दी गई है, ठीक है। और यहाँ पर ये वो टीचर्स हैं जो आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। और करंट अफेयर्स को लेकर के मैं आपको बता दूं कि करंट अफेयर प्रोग्राम है जो ये हमारा डेडिकेटेड प्रोग्राम है जो कि करंट अफेयर्स के लिए है। स्टूडेंट्स को करंट अफेयर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है क्योंकि करंट अफेयर में बहुत ज़्यादा मटेरियल है। अब इसको कैसे संग्रहित करें, तो इसके लिए डेली एक लाइव क्लास है ना, लाइव क्लास डेली ये आपको मिलेगी, ठीक है। और एक पीडीएफ भी दी जाती है, एक पीडीएफ भी दी जाती है। तो अगर आप डेली लाइव क्लास देखते हैं तो आपको करंट अफेयर्स को लेकर के परेशान नहीं होना पड़ेगा, एक जगह पे ही सारा काम, सारी चीज़ें मिल जाएंगी। ये भी इसमें शामिल है, अलग से आपको कुछ भी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। हैंड रिटन नोट्स भी दिए जाएंगे। हैंड रिटन नोट्स में आप ये देख पा रहे हैं कि अगर आप नहीं बना पा रहे हैं नोट्स या फिर आप वर्किंग हैं, आपको सुन करके जल्दी क्लास ख़त्म करना है, स्पीड बढ़ा करके आप देख रहे हैं, तो उस केस में हैंड रिटन नोट्स बहुत ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। प्लस एस ये रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी जो मुझे आपके साथ डिस्कस करनी थी, ठीक है। और OMLIVE कोड आप याद रखिएगा और फटाफट मैं आपसे आशा करूंगा कि आप इस बैच में जुड़ जाएं और जुड़ करके हमारे साथ अपनी आगे की जर्नी है जो वो पूरी प्लान कर पाए, ठीक है। किसी भी तरह की कोई क्वेरी हो तो आप मुझे टेलीग्राम पर रीच आउट कर सकते हैं। Om Dwivedi StudyIQ channel है, मेंटोरशिप ग्रुप है एक जिसमें आप अपने एकेडमिक डाउट्स पूछ सकते हैं, और at the rate Om Dwivedi zero zero seven ये है जो ये मेरा पर्सनल आईडी है जिस पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.